जय हिंद। आज के वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा करुण रस की परिभाषा तथा उसका उदाहरण कैसे लिखे। शॉर्ट ट्रिक एकदम इम्पॉर्टेंट ये है, हर साल एग्जाम में पूछा जाता है। शॉर्ट ट्रिक में बताऊंगा जिससे आप लोग अच्छी तरीके से इसकी परिभाषा तथा उदाहरण याद कर सकते हैं। सबसे पहले परिभाषा कैसे लिखना है, काले पेन से हेडिंग डालना है परिभाषा। उसके बाद में जब विभाव अनुभाव तथा संचारी भाव के संयोग से पूर्णता को प्राप्त शोक नामक स्थायी भाव से करुण रस उत्पन्न होता है। मतलब जहाँ पर सभी रसों में इसी प्रकार की ट्रिक लगा सकते हैं। जब विभाव अनुभाव तथा संचारी भाव के संयोग से पूर्णता को प्राप्त, यहाँ तक आप सभी याद कर लें अच्छी तरीके से। सभी, चाहे कोई भी रस हो, चाहे हास्य हो, चाहे श्रृंगार रस हो, चाहे वीर रस हो, चाहे अद्भुत रस हो, चाहे कोई भी रस हो, सभी इसी प्रकार से आपको यहाँ तक याद करना है। जब विभाव अनुभाव तथा संचारी भाव के संयोग से पूर्णता को प्राप्त। अब यहाँ पर जैसे इका स्थायी भाव शोक है करुण का, तो शोक लिखेंगे। यहाँ पर हास्य रस का स्थायी भाव जो हास हास होता है तो हास लिख देना, स्थायी भाव से करुण रस उत्पन्न होता है। हास्य होता है तो हास नामक स्थायी भाव से करुण रस उत्पन्न होता है। इस प्रकार से आपको लिखना है। ये शॉर्ट ट्रिक है, अच्छी तरीके से एक भी नंबर नहीं कटेगा, पूरे नंबर मिलेंगे। केवल आपको उदाहरण याद करना है, सभी में यही ट्रिक लगेगी। अच्छी तरीके से आपको या, आप लोग याद करना। उदाहरण है, क्यों झलक रहा है दुख मेरा उषा की मृदु पलकों में, यहाँ उलझ रहा है सुख मेरा संध्या की घन अलकों में। ये आंसू से लिया गया है जो जयशंकर प्रसाद की रचना है। ये करुण रस है। इसमें फिर से देख लेते हैं, क्यों झलक रहा है दुख मेरा उषा की मृदु पलकों में, हाँ उलझ रहा है सुख मेरा संध्या की घन घन अलकों में। ये आपको उदाहरण याद कर लेना अच्छी तरीके से। और जो आप क्लास टेंथ में हो या ट्वेल्थ में हो, हमारे चैनल पर अच्छी तरीके की वीडियो प्रोवाइड की जाती हैं, आप लोग देख सकते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं अगले वीडियो में। आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।